Hello Friends, Welcome to my channel Cookery Point Friends, आज हम बनाने जा रहे हैं कुछ testy और healthy भी अक्सर testy चीज़े जो है healthy नहीं होती है पर ये testy भी है healthy भी है सभी लोग इसे आराम से खा सकते हैं आज हम बनाने जा रहे हैं चनन चट पटी हाँ friends, आप अगर कभी मुंबैी गए होंगे तो वहाँ पर बीच पर ये चीज बैची जाती है और ये बहुत ही टेस्टी होती है और हेल्दी भी होती है तो आज इसी हम घर पर बनाने जा रहे हैं तो देखते है चन चटपटी के लिए लगनेवाली सामग्री सामग्री भी विल्कुल कम है और वक्त भी कम लगता है यहां पर हमने लिए है यह यह देसी चने देसी चने बड़े साइस के हमने लिए है klauccant पूरा पानी निकाल कर उसको एक बार दो के कुकर में चार से पांच सीटीय लगा कर इसे पका लिया है आप देख सकते हैं यह बिल्कुल भी एकदम अच्छे से पक चुका है इसके अलावा हमें चाहिए बारिक कटा हुआ टोमेटो लाल मिर्च पाउडर बारिक कटा हुआ प स्वादा नुसर हम नमक का भी यूज करेंगे इसके अलावा हमें चाहिए कुकिंग के लिए ओईल जो कि हमने पहले से ही गैस पर रखा हुआ है समय बचानी के लिए फटा फट से बता देते हैं कि इसे किस तरह से बनाना है आप देख सकते हो हमारा ओईल अच्छे से गरम ह गया है हम फ्लेम को थोड़ा कम कर देंगे और हमारे जो चने है उगले में चने हम इसमें सारे ही डाल देंगे मैंने चना एक कब भर की लिया हुआ था उसे भीगो कर फिरू बाला है इसे हम अच्छे से इस तरह से सोते कर लेंगे बहुत ज्यादा कड़क नहीं करना है इसल हम इसमें नमक अड़ करेंगे नमक आप अपने स्वाधा नुसर डाल सकते हो दो से तीन मिनिट तक हमने इसे इसी तरह से चलाया हुआ है अब हम इसमें को थोड़ा सा मध्यम आश्कर कर देंगे और फिर बाद में इस पर धकन लगा के एक से दो मिनिट तक इसकी उपर धकन रखेंगे यह दो मिनिट बाद थोड़ा सा जो है चने का कलर थोड़ा चेंज हो गया है इसका मतलब अभी है हो गया हमने जो नमक डाला था वो नमक भी इसमें से इसमें अच्छी तरह से घुल चुका होगा इस ताइम इस वक्त हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर मिर्च पाउडर डालने के बाद भी हम एक मिनिट तक इसी तरह से इससे स्टर करते रहेंगे मिलाते रहेंगे अब यह हमारा चना चटपटी बनाने के लिए एक दम वेड़ी है हमने मिर्च डालके भी एक मिनिट तक इला दिया है अब इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देते है यानि बहुत जादा ठंडा नहीं बस गुन-गुना होने देंगे हमारा चना जो है अब एक़्दम गुन-गुना हो चुका है इसमें हम फटफटसे हमारी सारी चीज़े ढाल देते हैं पहले हम डालेंगे पयाच यह हमने एक मध्य मकार की पयाँच लिए थी एकदम बारी-बारीक इसे काट लिया है बाद में हम इसमें डालेंगे टॉमेटो टॉमेटो भी हमने बारी बारी काट लिया है एक दम एक बड़े साइस का टॉमेटो लिया है छोटी कटरी बरकर हरा दनिया आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो मैंने लाल मिर्च का इस्तिमाल आधी छोटी चमच किया था अगर बच्चे खा रहे हैं तो आप कम या ज़्यादा अपनी सबसे कर सकते हो फिर इसके बाद हम इसे मिला देंगे अच्छी तरह से पहले ही सारी चीज़े हम अच्छी के मिक्स कर लेते हैं इसमें अब हम इसमें डालेंगे एक छूटी चमच चाट मसाला आप ज्यादा डालना चाते हो तो कोई बाद नहीं यह हम इसे अच्छी तरह से मिला देंगे जितना यह तेंप दिख रहा है अच्छा दिख रहा है उतना ही टेस्की भी होता है और जल्दी भी होता है क्योंकि आउयल इसमें बहुत कम है और उबली हुई चीज़े उस प्राउट समेशा ही अच्छी होते हैं अब हम इसमें डालेंगे लेमन का जूस हम एक लेमन का जूस इसमें डालेंगे यह हमने डाल दिया लेमन का जूस और लोग फटाफट से बन गई हमारी चना चटपटी आप इसे फटाफट से बना करते हों क्यूंकि ज्यादा वक्त नहीं लगता है बहुत अच्छी महक इसकी आ रही है बहुत टेस्टी लगता है यह आप इसे एक बार जरूर बनाईए और सब को खिलाईए करते हैं इसे डिश आउट और दिखाते हैं आपको तो इस तरह से हमने इसे डिश आउट करके सजा लिया है यह इसे आप जरूर बनाईए क्यूंकि यह बहुत टेस्टी लगता है बच्चों को भी बहुत पसंद आता है आपको अगर हमारी यह रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेर करें और आप अगर पहली बार हमारा चैनल देख रहे हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकोन को दबाए ताकि आपको हमारे नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिले थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं अगली डिश के साथ बाई